नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने कामों में मस्त और व्यस्त भी होंगे। लेकिन दोस्तों देखिए, ये मेरे छत की क्या हालत हो गई, मेरे प्लांट्स की। सारे मेरे प्लांट्स अस्त व्यस्त सा दिख रहा है, पूरा जो मेरा garden है वो उजड़ सा गया है। तो ये कैसे हुआ है, क्यों हुआ है, सब मैं आप लोग को वीडियो में बताऊंगी। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहेगा कि मेरा garden कैसे ये उजड़ गया है और इसको मैं कैसे मैनेज करती हूँ। दोस्तों ये देखिए, मेरे ये garden का क्या हाल हो गया है। मेरा पूरा garden उजड़ सा गया है, पूरे गमले बिखरे पड़े हुए हैं, कहीं कोई टूट गया है तो कहीं मतलब अस्त व्यस्त सा पूरा छत दिख रहा है। और यहाँ पर देखिए पूरे वाल पर जो मेरा हैंगिंग बास्केट था वो भी निकाल के रख दिया गया है। तो ये दोस्तों ये मेरा काम चल रहा है, यानी पेंट का काम चल रहा है, जिसके चलते ये मेरा पूरा garden उजड़ गया है, सारे गमले अस्त व्यस्त हो गए हैं और पूरा छत मेरा बिखर सा गया है। कहीं जगह नहीं है दोस्तों कि मैं ठीक से वीडियो भी बना पाऊँ या फिर कुछ अपने प्लांट्स की अपडेट दिखा सकूँ। ऐसा कोई भी जगह नहीं है जहाँ प्लांट्स ना हो, दिखने में बेहद ही जंगल सा लुक हो गया है। तो दोस्तों ये जो मेरा पेंट का काम है ये अक्टूबर से ही मेरे घर में चल रहा था और ये बहुत बड़ा घर है इसलिए टाइम बहुत ज़्यादा लग गया है। तो इसलिए ये अब ऊपर काम चलाया है, यानी छत पर। तो garden छत को भी पेंट कराना है, पूरे रेलिंग को, वाल को, सबको करना है और फिर इसको शिफ्ट करना है। तो इधर देखिए, इधर भी पेंट हो रहा है और पूरा सामान अस्त व्यस्त सा दिख रहा है। पानी डालने की भी जगह नहीं है दोस्तों, तो किसी तरह मैंने आज पानी डाला है तीन चार दिन पे, क्योंकि पूरे जगह कवर कर लिया है प्लांट्स ने, कहीं से कोई दिख नहीं रहा है। और उधर देखिए ये मेरा किचन गार्डनिंग का किनारे किनारे लगा हुआ था, सब बेलें लगी हुई थी सब्जियों की उधर नेट पर, वो भी पेंटर लोग निकाल के हटा दिए हैं, पूरा टूट सा गया है। तो अभी फिर को सेटअप, फिर से सेटअप करूँगी दोस्तों इस अपने garden को और फिर नया लुक दूँगी, क्योंकि ये तो पुराने अब सब बिखर गए हैं, तो अब नया लुक बनाऊँगी। उधर सारे स्टैंड भी पड़े हुए हैं। ये देखिए कुछ दिन पहले मैंने नर्सरी से सब प्लांट्स लाए हैं, वो भी इसी तरह पड़ा हुआ है, उसको रिपोर्ट भी नहीं की हूँ, समय ही नहीं मिलता है garden में, garden छत पे जगह ही नहीं है। इधर भी कुछ सामान बिखरा पड़ा है, छत पर थोड़ी सी भी जगह नहीं है। देखिए सारी मिट्टी मैंने बना के तैयार करके रखा है, लेकिन कहीं भी जगह नहीं है कि मैं अपने प्लांट्स को जो नर्सरी से लाई हूँ वो रिपोर्ट करूँ, क्योंकि पूरा garden मेरा भरा हुआ है, पूरा छत भरा हुआ है। उधर देखिए ये आ, ये फूलों से जंगल जैसा लग रहा है और वो मेरा सेकंड वाला छत है, है तो ज्वाइंट ही है, लेकिन उस पर मैं गार्डनिंग नहीं करती हूँ, वो उस पर रेंटर रहते हैं, तो उस नीचे रेंटर ऊपर कपड़े उपड़े डालते हैं। तो एक छत मैं इसी तरह रखी हूँ और सारा मेरा काम चल रहा है। देखिए इधर भी सामान जो स्टैंड वगैरह है या सामान बिखरे हुए हैं, पूरा छत कवर कर लिया है। ये देखिए, ये विंटर के भी प्लांट्स इधर रखे हुए हैं, ये नेट वगैरह निकाल के साइड में रखा हुआ है। और इधर देखिए ये विंटर के प्लांट्स, डहेलिया, गुलदाउदी, सभी प्लांट्स की जो छोटे छोटे सैपलिंग थी वो मैंने लगा दिया था लाकर, तो ये बड़े बड़े हो गए हैं। तो इसको रिपोर्ट भी करूँगी, लेकिन अभी रिपोर्ट करने का समय ही नहीं है, छत पर जगह ही नहीं है, तो नहीं कर पा रही हूँ। और उधर भी देखिए सारे प्लांट्स लगाई, ये डहेलिया का प्लांट है, छोटे छोटे हैं। इधर गेंदे के जो कटिंग से लगाई थी या फिर बीज से लगाई थी वो सब है, उधर गुलदाउदी है। तो देखिए कितना अस्त व्यस्त दिख रहा है, कहीं आपको जगह दिख रहा है कि इस पर मैं काम कर सकूँ। तो काम अभी बंद है दोस्तों, अभी पेंटर लोग काम कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये पेंटर लोग काम चल रहा है हमारे छत पर, तो पेंटर लोग काम कर रहे हैं। अभी पुट्टी मार के घिसाई कर रहे हैं, पूरा छत गंदा हुआ है, पूरा वाइट वाइट सीमेंट गिरा हुआ है पूरे छत पे, जो कि डस्ट भी बहुत सारे प्लांट्स पर आ गए हैं। इधर देखिए ये पुट्टी बनाकर रखे हुए हैं और सामान भी बिखरा पड़ा है, दोनों छत पर पूरा सामान बिखर गया है। ये मेरा garden तो देखने बनता है दोस्तों कि क्या दशा हो गई है मेरे garden की, कहीं कोई प्लांट मिल ही नहीं रहा। उधर देखिए सारे हैंगिंग बास्केट जो मैंने लगाए थे वो सब निकाल के रख दिए हैं। इस, इसके चलते कुछ प्लांट्स मेरे बहुत सारे प्लांट्स टूट गए हैं, बहुत सारे गमले टूट गए हैं, जिसको बहुत अफसोस होता है, लेकिन क्या कर सकते हैं, ये काम भी ज़रूरी है, क्योंकि छत पर पेंटिंग कराएंगे तो छत का लुक भी बदल जाएगा। और ये सारे जो प्लांट्स है, अभी टेंशन हो रहा है दोस्तों कि इसको कहाँ मैं रखूँगी, कैसे मैनेज करूँगी, कैसे कैसे इसको सेटअप करूँगी, सब मैं आप लोग के साथ वीडियो दिखाती चलूँगी। अभी देखिए ये सारे जो प्लांट्स है, अभी फूल इसमें बहुत अच्छे से खिल रहे हैं, सबको, सबकी ग्रोथ अच्छी है, लेकिन वही है। यहाँ पर देखिए ब्रजदंती का जो प्लांट है, इसमें फूल कितने खिले हुए हैं। ये एक औषधीय प्लांट है। पूरा छत दोस्तों मेरा ये पौधों से भर गया है, कहीं भी जगह नहीं है, पूरा दीवार खाली कर दिए हैं, पूरा ये हैंगिंग बास्केट हटा दिए हैं, जैसे मन वैसे मेरे प्लांट्स को फेंक दिए हैं बेरहम होकर। और ये मेरा पूरा garden छितिर बितिर हो गया है, अस्त व्यस्त हो गया है, आपको कहीं से भी दिखाने की जगह नहीं है दोस्तों। उसमें भी ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रहे हैं। देखिए ये रोज़ प्लांट्स में फूल खिल रहे हैं, क्योंकि ये सारे धूप में है तो अच्छे से इसकी ग्रोथ हो रही है, लेकिन पानी डालने में बहुत दिक्कत हो रहा है। इधर देखिए ये मेरे सारे इंडोर प्लांट्स जो कि ये भी धूप में ही हैं, इनको मैंने रखा था हल्के धूप में, लेकिन ये पूरे सनलाइट में आ गए हैं, जिससे कि सभी प्लांट्स की पत्तियाँ पीली हो रही है। अब चलिए दोस्तों, इधर जगह भी नहीं है कि मैं आपको दीवार के किनारे किनारे से देखिए ले चल रही हूँ। और ये पूरा पुट्टी लग गया है और पुट्टी लगने के बाद दीवार बहुत चिकना हो गया है, सारे स्टैंड भी इधर गिर गए हैं। ये देखिए मेरी सब्जियों की क्या दशा हो गई है, सब्जियों की हालत बुरी हो गई है पूरा। उधर देखिए ये बैगन वगैरह जितने भी किचन गार्डनिंग में मैंने सब्जियां लगाई थी वो सब इसी तरह फेंक दिए गए हैं। और यहाँ पर देखिए ये मेरा करेले की बेल थी और ये लौकी छोटा सा ही था, इसको भी तोड़ तोड़ दिया है लोग और तोड़ के इसी तरह डाल दिए हैं। बहुत बुरा लगता है दोस्तों। और ये देखिए क्या हाल हो गया है मेरे करेले का, वो भी नोच के इधर रख दिए हैं। ये देखिए ये मेरा लाल वाला मूली है, ये वाइट मूली है और ये देखिए यहाँ पर ये लौकी है, ये लौकी बच गया है तो ये अभी छोटा ही है। और नेट भी हटाने को कह रहे थे, मैंने नहीं हटाने दिया क्योंकि एक बार हट जाता है तो फिर सेटअप नहीं कर पाते हैं। ये देखिए ये सारी बेलें कुछ चढ़ी हुई हैं और इधर सारे प्लांट्स मिर्ची के हैं। तो सारे किचन गार्डनिंग जो मैंने की थी वो भी अस्त व्यस्त हैं, सब टूट गए हैं। टमाटर के बहुत सारे पौधे मेरे टूट गए हैं। इस तरह दोस्तों मेरा सारा garden ख़राब सा हो गया है। और फिर से जब सेटअप करूँगी तो ये अच्छे से लुक में आएँगे। तो अगर मैं सेटअप करूँगी दो तीन दिन बाद तो वीडियो भी डालूँगी दोस्तों, तो वीडियो में बने रहिएगा। और ये वीडियो मेरे कैसी लगी आप बताइएगा, मेरा garden कैसे सेटअप होगा ये भी आप लोग से बताइएगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा बेल आइकन घंटे के साथ, और एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक।